आज मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ गुरुदेव श्री रवीन्द्रनाथ ठाकुर की लिखी हुई कहानी, प्रेम का मूल्य। जब देवताओं के गुरु बृहस्पति अपने पुत्र कच को असुरों के गुरु शुक्राचार्य के पास एक बहुत ही दुर्लभ विद्या, संजीवनी विद्या सीखने के लिए भेजते हैं, तब शुक्राचार्य की पुत्री देवयानी और बृहस्पति के पुत्र कच के बीच में प्रेम होता है। जब कच अपनी पूरी विद्या संपूर्ण कर लेता है, वो संजीवनी विद्या को प्राप्त कर लेता है, उसके बाद जब वो स्वर्ग में वापस आने के लिए तैयारी करता है, लौटने के लिए तैयारी करता है, तब वो देवयानी से जाकर मिलता है और देवयानी और कच के बीच में क्या संवाद होता है, किस तरह से देवयानी और कच अपने प्रेम को एक दूसरे के समक्ष प्रस्तुत करते हैं और उनके संवाद का क्या नतीजा होता है, क्या परिणाम होता है, ये गुरुदेव ने बहुत ही अच्छे तरीके से ये कहानी में बताया है। तो आइए सुनते हैं रवीन्द्रनाथ ठाकुर की लिखी हुई कहानी प्रेम का मूल्य। बृहस्पति छोटे देवताओं का गुरु था। उसने अपने बेटे कच को संसार में भेजा कि शुक्राचार्य से अमर जीवन का रहस्य मालूम करे। कच शिक्षा प्राप्त करके स्वर्गलोक को जाने के लिए तैयार था। उस समय वह अपने गुरु यानी कि शुक्राचार्य की पुत्री देवयानी से विदा लेने के लिए आया। कच ने देवयानी से कहा, देवयानी, मैं विदा लेने के लिए आया हूं। तुम्हारे पिता के चरण कमलों में मेरी शिक्षा पूरी हो चुकी है। कृपा करके मुझे स्वर्गलोक जाने की आज्ञा दो। देवयानी बोली, तुम्हारी कामना तो पूर्ण हो गई। जीवन के अमरत्व का वह रहस्य तुम्हें ज्ञात हो चुका है, जिसकी देवताओं को सर्वदा इच्छा रही है। किंतु तनिक विचार तो करो, क्या कोई और ऐसी वस्तु शेष नहीं जिसकी तुम इच्छा कर सको? कच बोला, नहीं, कोई नहीं। देवयानी ने फिर पूछा, सच में? बिल्कुल नहीं। तनिक अपने हृदय को टटोलो और देखो, संभवतः कोई छोटी बड़ी इच्छा कहीं दबी पड़ी हो।
कच बोला, मेरे उषाकालीन जीवन का सूर्य अब ठीक प्रकाश पर आ गया है। उसके प्रकाश से तारों का प्रकाश मध्यम पड़ चुका है। मुझे अब वह रहस्य ज्ञात हो गया है जो जीवन का अमरत्व है। मुझे संजीवनी विद्या प्राप्त हो गई है। देवयानी बोली, तब तो संपूर्ण संसार में तुमसे अधिक कोई भी व्यक्ति प्रसन्न न होगा। खेद है कि आज पहली बार मैं यह अनुभव कर रही हूँ कि एक अपरिचित देश में विश्राम करना तुम्हारे लिए कितना कष्टप्रद था। यद्यपि यह सत्य है कि उत्तम से उत्तम वस्तु जो हमारे मस्तिष्क में थी, तुमको भेंट कर दी गई है। कच बोला, इसका तनिक भी विचार मत करो और हर्ष सहित मुझे जाने की आज्ञा दो। देवयानी बोली, सुखी रहो मेरे अच्छे सखा, तुम्हें प्रसन्न होना चाहिए कि यह तुम्हारा स्वर्ग नहीं है। इस मृत्युलोक में जहाँ तृषा से कंठ में कांटे पड़ जाते हैं, हंसना और मुस्कुराना कोई ठिठौली नहीं। यही संसार है जहाँ अधूरी इच्छाएँ चहुओर घिरी हुई है, जहाँ खोई हुई प्रसन्नता की स्मृति में बार बार कलेजे में हुक उठती है, जहाँ ठंडी सांसों से पाला पड़ा है। तुम ही कहो, इस दुनिया में कोई क्या हंसेगा? कच बोला, देवयानी, बता, जल्दी बता, मुझसे ऐसा क्या अपराध हुआ है कि तुम ऐसी बातें कर रही हो? देवयानी बोली, तुम्हारे लिए इस वन को छोड़ना बहुत सरल है। यह वही वन है जिसने इतने वर्षों तक तुम्हें अपनी छाया में रखा और तुम्हें लोरिया दे देकर थपकाता था। तुम्हें अनुभव नहीं होता कि आज वायु किस प्रकार क्रंदन कर रही है। देखो, वृक्षों की हिलती हुई छाया को देखो, उनके कोमल पल्लवों को निहारो। वे वायु में घूम नहीं रहे, बल्कि किसी खोई हुई आशा की भांति भटके भटके फिर रहे हैं। एक तुम हो कि तुम्हारे होष्टों पर हँसी खेल रही है, प्रसन्नता के साथ तुम विदा हो रहे हो, और एक ये वन है जो क्रंदन कर रहा है। कच बोला, मैं इस वन को किसी प्रकार मातृभूमि से कम नहीं समझता, क्योंकि यहाँ ही मैं मैं वास्तव में आरंभ से जन्मा हूँ। इसके प्रति मेरा स्नेह कभी कम नहीं होगा। देवयानी ने कहा, वह देखो, सामने बड़ का वृक्ष है, बरगद का पेड़ है, जिसने दिन के घोर ताप में, जबकि तुमने पशुओं को हरियाली में चरने के लिए छोड़ दिया था, तुम पर प्रेम से छाया बरसाई थी।
कच बोला, ए वन के स्वामी, मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ। जब और विद्यार्थी यहाँ शिक्षा प्राप्ति हेतु आए और शहद की मक्खियों की बनबनाहट और पत्तों की सरसराहट के साथ साथ तेरी छाया में बैठकर अपना पाठ दोहराए तो मुझे भी स्मरण रखना। देवयानी बोली, और तनिक वनमती का भी तो धन, धन्यवाद और ध्यान करो, जिसके निर्मल और तीव्र प्रवाह का जल प्रेम संगीत की एक लहर के समान है। कच बोला, आह, उसको बिल्कुल नहीं भूल सकता। उसकी स्मृति सदा बनी रहेगी। वनमती मेरी गरीबी की साथी है। वह एक तल्लीन युवती की भांति होठों पर मुस्कान लिए अपने सीधे सीधे गीत गुनगुनाते हुए निस्वार्थ सेवा करती है। देवयानी ने कहा, किंतु प्रिय सखा, तुम्हें स्मरण कराना चाहती हूँ कि तुम्हारा और भी कोई साथी था, जिसने बेहद प्रयत्न किया कि तुम इस निर्धनता के दुख से भरे जीवन के प्रभाव से प्रभावित न हो। यह दूसरी बात है कि यह प्रयत्न व्यर्थ हुआ। कच बोला, उसकी स्मृति तो जीवन का एक अंग बन चुकी है। देवयानी बोली, मुझे वे दिन स्मरण है जब तुम पहली बार यहाँ आए थे। उस समय तुम्हारी आयु किशोर अवस्था से कुछ ही अधिक थी। तुम्हारे नेत्र मुस्कुरा रहे थे। तुम उस समय उधर वाटिका की बाढ़ के समीप खड़े थे। कच बोला, हाँ हाँ, उस समय तुम फूल बन, फूल चुन रही थी। तुम्हारे शरीर पर श्वेत वस्त्र थे। ऐसा दिखाई देता था जैसे उषा ने अपने प्रकाश में स्नान किया है। तुम्हें संभवतः स्मरण होगा, मैंने कहा था यदि मैं तुम्हारी कुछ सहायता कर सकूं तो मेरा सौभाग्य होगा। देवयानी ने कहा, स्मरण क्यों नहीं है? मैंने आश्चर्य से तुमसे तुमसे पूछा था कि तुम कौन हो, और तुमने अत्यंत नम्रता से उत्तर दिया था कि मैं इंद्र की सभा के प्रसिद्ध गुरु बृहस्पति का सुपुत्र हूँ। फिर तुमने बताया कि तुम मेरे पिता से वह रहस्य मालूम करना चाहते हो जिससे मुर्दे संजीवन हो सकते हैं, मृत्यु पामे हुए लोग फिर से जीवित हो सकते हैं। कच ने कहा, मुझे संदेह था कि संभव है तुम्हारे पिता मुझे अपने शिष्य रूप में स्वीकार न करें। देवयानी ने बोला, किंतु जब मैंने तुम्हारी स्वीकृति के लिए समर्थन किया तो वह इस विनती को अस्वीकार न कर सके। उनको अपनी पुत्री से इतना अधिक स्नेह है कि वह उनकी बात न टाल सकेंगे।
कच बोला, और जब मैं तीन बार विपक्षियों के हाथों मारा गया तो तुम्ही ने अपने पिता को बाध्य किया था कि मुझे दोबारा जीवित करें। मैं इस उपकार को बिल्कुल नहीं विस्मृत कर सकता। मैं इसे कभी नहीं भूल सकता। देवयानी बोली, उपकार? यदि तुम इसको विस्मृत कर दोगे तो मुझे बिल्कुल दुख न होगा। क्या तुम्हारी स्मृति केवल लाभ पर ही दृष्टि रखती है? यदि यही बात है तो उसका विस्मृत हो जाना ही अच्छा है। तुम उसे भूल जाओ, यही अच्छा है। प्रतिदिन पाठ के पश्चात संध्या के अंधेरे और शून्यता में यदि असाधारण हर्ष और प्रसन्नता की लहरें तुम्हारे सिर पर बीती हो तो उनको स्मरण रखो। उपकार को स्मरण रखने से क्या लाभ? यदि कभी तुम्हारे पास से कोई गुजरा हो, किसी के गीत का चुभता हुआ टुकड़ा तुम्हारे पाठ में उलझ गया हो, या जिसके वायु में लहराते हुए आंचल ने तुम्हारे ध्यान को पाठ से हटाकर अपनी ओर आकर्षित कर लिया हो, अपने अवकाश के समय में कभी उसको अवश्य स्मरण कर लेना, परंतु केवल यही, कुछ और नहीं। सौंदर्य और प्रेम का याद न आना ही अच्छा है। कच ने कहा, बहुत से वस्तुएँ जो शब्दों द्वारा प्रकट नहीं हो सकती। देवयानी बोली, हाँ हाँ मैं जानती हूँ। मेरे प्रेम से तुम्हारे हृदय का एक एक अणु छिद चुका है और यही कारण है कि मैं बिना संकोच के इस सत्य को प्रकट कर रही हूँ कि तुम्हारी सुरक्षा और कम बोलना मुझे पसंद नहीं। तुम्हें मुझसे अलग होना अच्छा नहीं, यही विश्राम करो। कोई ख्याति ही हर्ष का साधन नहीं है। अब तुम मुझको छोड़कर नहीं जा सकते। तुम्हारा रहस्य मुझ पर खुल चुका है। कच ने कहा, नहीं देवयानी, नहीं, ऐसा ना कहो। देवयानी फिर बोली, क्या कहा? नहीं, मुझसे क्यों झूठ बोलते हो? प्रेम की दृष्टि छिपी नहीं रहती। प्रतिदिन तुम्हारे सिर के तनिक से हिलने से, तुम्हारे हाथों के कंपन से तुम्हारा हृदय, तुम्हारी इच्छा मुझ पर प्रकट करता है। जिस प्रकार सागर अपनी तरंगों द्वारा काम करता है, उसी प्रकार तुम्हारे हृदय ने तुम्हारी भाव भंगिमा द्वारा मुझ तक संदेश पहुंचा दिया है। सहसा मेरी आवाज सुनकर तुम तिल मिला उठते थे। क्या तुम समझते हो कि मुझे तुम्हारी उस दशा का अनुभव नहीं हुआ? मैं तुमको भली भांति जानती हूँ और इसलिए अब तुम सर्वदा मेरे ही हो। तुम्हारे देवताओं का राजा भी इस संबंध को नहीं तोड़ सकता। कच बोला, किंतु देवयानी तुम ही हो। क्या इतने वर्ष अपने घर और घर वालों से अलग रहकर मैंने इसलिए परिश्रम किया था?
देवयानी बोली, क्यों नहीं? क्या तुम समझते हो कि संसार में शिक्षा का मूल्य है और प्रेम का मूल्य नहीं है? समय नष्ट मत करो, साहस से काम लो और यह प्रतिज्ञा करो। शक्ति, शिक्षा और ख्याति की प्राप्ति के लिए मनुष्य तपस्या और इंद्रियों का दमन करता है। एक स्त्री के सामने इन सब का कोई मूल्य नहीं। कच बोला, तुम जानती हो कि मैंने सच्चे हृदय से देवताओं से प्रतिज्ञा की थी कि मैं जीवन के अमरत्व का रहस्य प्राप्त करके उनकी सेवा में उपस्थित होऊँगा। देवयानी बोली, परंतु क्या तुम ये कह सकते हो कि तुम्हारे नेत्रों ने पुस्तकों के अतिरिक्त और किसी वस्तु पर दृष्टि नहीं डाली? क्या तुम यह कह सकते हो कि मुझे पुष्प भेंट करने के लिए तुमने कभी अपनी पुस्तक को नहीं छोड़ा? क्या तुम्हें कभी ऐसे अवसर की खोज नहीं रही कि संध्याकाल मेरी पुष्प वाटिका के पुष्पों पर जल छिड़क सको? संध्या समय जब नदी पर अंधकार का वितान तन जाता तो मानो प्रेम अपने दुखित मौन पर छा जाता। तुम घास पर मेरे बराबर बैठकर मुझे अपने स्वर्गिक गीत गाकर क्यों सुनाते थे? क्या यह सब काम उन षड्यंत्रों से भरी हुई चालाकियों का एक भाग नहीं, जो तुम्हारे स्वर्ग में क्षम्य है? क्या इन कृत्रिम युक्तियों से तुमने मेरे पिता को अपना न बनाना चाहता? और अब विदाई के समय धन्यवाद के कुछ मूल्यहीन सिक्के उस सेविका की ओर फेंकते हो जो तुम्हारे छल से छली जा चुकी है। कच बोला, अभिमानी स्त्री, वास्तविकता को मालूम करने से क्या लाभ? यह मेरा भ्रम था कि मैंने एक विशेष भावना के वश तेरी सेवा की ओर मुझे उसका दंड मिल गया। किंतु अभी वह समय नहीं आया कि मैं इस प्रश्न का उत्तर दे सकूँ कि मेरा प्रेम सत्य था या नहीं, क्योंकि मुझे अपने जीवन का उद्देश्य दिखाई दे रहा है। अब चाहे तो तेरे हृदय से अग्नि की चिंगारियाँ निकल निकल कर संपूर्ण वायुमंडल को आच्छादित कर ले। मैं भली भांति जानता हूँ कि स्वर्ग अब मेरे लिए स्वर्ग नहीं रहा। देवताओं की सेवा में यह रहस्य तुरंत ही पहुंचाना मेरा कर्तव्य है, जिनको मैंने कठिन परिश्रम के पश्चात प्राप्त किया है। इससे पहले मुझे व्यक्तिगत प्रसन्नता की प्राप्ति का ध्यान तनिक भी नहीं था। क्षमा करना देवयानी, मुझे क्षमा कर लो। सच्चे हृदय से क्षमा का इच्छुक हूँ। इस बात को सत्य जाना था कि तुझे आघात पहुंचाकर मैंने अपनी कठिनाइयों को दुगना कर लिया है।
देवयानी बोली, क्षमा, तुमने मेरे नारी हृदय को पाषाण की भांति कठोर कर दिया है। वह ज्वालामुखी की भांति क्रोध में भभक रहा है। तुम अपने काम पर वापस जा सकते हो, किंतु मेरे लिए शेष क्या रहा? केवल स्मृति का एक कंटीला बिछौना और छिपी हुई लज्जा, जो सर्वदा मेरे प्रेम का उपहास करेगी। तुम एक पथिक के रूप में यहाँ आए, धूप से बचने के लिए। मेरे वृक्षों की छाया में आश्रय लिया और अपना समय बिताया। तुमने मेरे उद्यान के संपूर्ण पुष्प तोड़कर एक माला गूंथी और जब चलने का समय आया तो तुमने धागा ही तोड़ दिया, पुष्पों को धूल में मिला दिया। मैं अपने दुखित हृदय से तुम्हें श्राप देती हूँ कि जो शिक्षा तुमने प्राप्त की है वह सब तुमसे विस्मृत हो जाए। सारी शिक्षा तुम भूल जाओ। दूसरे व्यक्ति तुम्हारे से यह शिक्षा प्राप्त करेंगे, किंतु जिस प्रकार तारे रात में अंधियारी से संबंध स्थापित कर नहीं कर पाते बल्कि अलग रहते हैं, उसी प्रकार तुम्हारी यह विद्या भी तुम्हारे जीवन से अलग रहेगी। व्यक्तिगत रूप में तुम्हें इससे कोई लाभ नहीं होगा, और यह केवल इसलिए कि तुमने प्रेम का अपमान किया, प्रेम का मूल्य ही नहीं समझा। तो ये थी गुरुदेव श्री रवीन्द्रनाथ ठाकुर की लिखी हुई कहानी प्रेम का मूल्य। आशा करती हूँ कि कच और देवयानी का ये संवाद, ये कहानी और उसका वर्णन आपको अच्छा लगा। धन्यवाद।